नमस्कार, आप देख रहे हैं Ibps Guruji और बहुत ही बढ़िया simple math test लेके आया हूँ जो आपको काफ़ी कंफ्यूज कर देता है कि भाई इसका आंसर 0.5 आएगा या 4.5। आपको आंसर पता ही, मतलब काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है कि भाई 0.5 भी सही लग रहा है काफ़ी लोगों को, काफ़ी लोगों को 4.5 भी सही लग रहा है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सही आंसर क्या है इस वीडियो के माध्यम से। बने रहिए मेरे साथ, अंत तक देखो, क्योंकि मिडल में अगर आप स्किप करके एंड तक पहुंच जाओगे कोई फ़ायदा नहीं है। तो पूरा देखो, थोड़ा मज़े लो और पता लगाओ कि सही आंसर क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें पता है कि सिंप्लीफिकेशन सॉल्व करना है तो हमें कौन सा रूल यूज़ करना है, BODMAS। ठीक है, BODMAS मतलब ये B O D M A S. ठीक है, BODMAS बी का मतलब क्या होता है, ब्रैकेट। ओ तो ऑफ के लिए है, डी का मतलब क्या है, डिवीजन, एम का मतलब क्या है, मल्टीप्लिकेशन, ए का मतलब क्या है, एडिशन, और एस का मतलब क्या है, सब्ट्रैक्शन। ठीक है, तो सबसे पहले प्रायोरिटी जो है वो यहाँ से शुरू होती है, इसको हाईएस्ट प्रायोरिटी मिलती है और नीचे जा, नीचे जाते हैं प्रायोरिटी कम होती जाती है। मतलब आपको जिसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है उसको पहले सॉल्व करना है। ठीक है, अब सबकी 90% कैलकुलेशन अगर मैं सबसे पहले सॉल्व करके बताता हूँ। ठीक है, सबसे पहले हम क्या सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट। ब्रैकेट है वन प्लस टू का, तो वन प्लस टू को हम सॉल्व करेंगे, यानी छः यहाँ का यहाँ रहा, डिवीजन का डिवीजन रहा, टू और ब्रैकेट वन प्लस टू जो है वो निकल के क्या हो जाएगा, थ्री, तो ब्रैकेट ऑफ हो जाएगा और यहाँ पे तीन आ जाएगा और फिर डिवीजन अप्लाई होगा और ये टू। ठीक है, तो जैसे ही ये ब्रैकेट एनक्लोज हुआ, मतलब उसको छोड़ दिया गया, तो आपको मिल गया यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन। अब प्रायोरिटी किसकी आती है वापस से चेक की जाएगी, प्रायोरिटी आती है डिवीजन की, तो आप क्या करोगे, डिवीजन करोगे। डिवीजन एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, दोनों डिवीजन प्रायोरिटाइज है, तो दोनों डिवीजन आप साथ में ही करोगे। तो six divided by two into, ये इंटू तो एज इट इज रहेगा, थ्री डिवाइडेड बाई टू। अब सिक्स डिवाइडेड बाई टू का आंसर क्या आ जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो थ्री इंटू थ्री। तो यहाँ पे और ये थ्री डिवाइडेड बाई टू का अगर आपको ये पहले करना है तो वन पॉइंट फाइव यहीं मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपको वो पहले नहीं करना है तो आप ऊपर का ऊपर क्या है बच जाएगा, three into three divided by two, three into three होता है नाइन डिवाइडेड बाई टू, यानी नाइन डिवाइडेड बाई टू हो जाता है 4.5। तो आपका सही आंसर बन जाता है 4.5। ठीक है, बट फिर भी काफ़ी लोगों को इसमें कन्फ्यूजन रहता है कि नहीं सर, मतलब आपने ये टू इंटू थ्री पहले कर देना था, क्यों भाई टू इंटू थ्री पहले कर देना था? काफ़ी लोगों को ये डाउट रह जाता है, काफ़ी लोग ये मतलब जस्टी justification ही नहीं खुद को दे पाते कि भाई ऐसा क्यों, सर भी गलत बता रहे हैं। तो आज मैं आपको इसका भी जस्टिफिकेशन देता हूँ कि यहाँ पे क्या होता है। देखो, सबसे पहले आपको ये तो पता है कि bracket of division of multiplication, आप BODMAS rule को तो मानते ही हो, डेफिनेटली मानते हो, डेफिनेटली मानते हो, ठीक है। सिक्स, अब ये जो है ना उसको मैं आपको जनरलाइज करके देता हूँ। देखो ये सिक्स तो है ही, डिवीजन भी है ही, टू भी है ही। अब आप क्या ये मानते हो कि टू और ये bracket of one plus two के बीच में मल्टीप्लिकेशन का सिंबल है? दिया नहीं है बट वो है जनरली, ठीक है, वो हमें साइलेंट पता है। अब जब साइलेंट पता है तो ये चीज़ ऐसी ही होगी। हमने ये ब्रैकेट है इसलिए ये मल्टीप्लिकेशन को शो ही नहीं किया है, बाकी वहाँ पे एग्जिस्ट करता है मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। हम एंसाइंट ज़माने में जो नाइनटीन सेवेंटी, 1917 से पहले यूज़ करते थे वो मेथड थोड़ी मतलब डिफ्लेक्शन वाली थी, ठीक है, तो वो चीज़ नहीं यूज़ करते हम। मॉडर्न ज़माने में हम ये चीज़ समझते हैं कि ब्रैकेट है तो मिडल में मल्टीप्लिकेशन भी है, ब्रैकेट की वजह से हमने वो मल्टीप्लिकेशन साइलेंट कर लिया है, इसलिए हम वो मल्टीप्लिकेशन नहीं ग्रैब करते, ठीक है, बट जनरली वहाँ पे वो मल्टीप्लिकेशन है। अब सॉल्व करो, पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा, ब्रैकेट की जगह आ जाएगा तीन, तो six divided by two into आएगा थ्री डिवाइडेड बाई टू। अब प्रायोरिटी मिलती है डिवीजन को, डिवीजन पहला ये रहा और दूसरा डिवीजन यहाँ पे भी है, मल्टीप्लिकेशन को बाद में ही प्रायोरिटी मिलेगी, ठीक है। अगर आप वन बाई वन सॉल्व करोगे तो भी कोई फायदा नहीं है, सिक्स डिवाइडेड बाई टू यानी छः बाई टू करोगे into three divided by two को बाद में करेंगे तो भी चलेगा। ये सिक्स डिवाइडेड बाई टू क्या आंसर दे देगा आपको, थ्री आंसर दे देगा, तो यहाँ पे मैं लगा दूंगा थ्री, ठीक है। अब three into three divided by two है तो प्रायोरिटी तो डेफिनेटली डिवीजन को ही मिलेगी, तो अब क्या होगा, थ्री डिवाइडेड बाई टू होगा। थ्री डिवाइडेड बाई टू करने के लिए मैं उसकी जगह थ्री डिवाइडेड बाई टू कर देता हूँ, exactly three divided by two. Three divided by two का आंसर क्या आएगा मुझे, वन पॉइंट फाइव आएगा, तो मैं उसकी जगह वन पॉइंट फाइव लिख दूंगा। और थ्री इंटू वन पॉइंट फाइव क्या आंसर देगा मुझे, 4.5। तो सही आंसर आपका कैसे भी करके 4.5 ही आएगा। अगर आप ये मल्टीप्लिकेशन को पहले कर लेते हो तो वो चीज़ गलत हो जाती है, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन की प्रायोरिटी डिवीजन के बाद ही है, वेदर it is. कुछ लोगों का ये भी मानना है, कुछ लोगों का ये भी मानना है, वो भी क्लैरिफाई करता हूँ कि ये कुछ लोग ये ऐसा भी बोलते हैं, जैसे कि ये टू है, सिक्स डिवाइडेड बाई टू है, ठीक है, इन ब्रैकेट में थ्री रखूँ और डिवाइडेड बाई टू करूँ, तो सर सबसे पहले तो मैं ब्रैकेट ही छोड़ूंगा। अरे भाई ब्रैकेट के अंदर है उसको सबसे पहले तो सॉल्व करेगा, ब्रैकेट के बाहर तो कौन सा सिंबल लग रहा है, ब्रैकेट के बाहर वो मल्टीप्लाई ही हो रहा है। अगर थ्रू, अगर आप इनको थ्री इंटू टू कर देते हो तो वो बन जाता है छः, और आपने अल्टीमेटली आपने किसको प्रायोरिटी दे दी, मल्टीप्लिकेशन को दे दी, ऐसा माना जाएगा। तो आप ये टू इंटू थ्री नहीं कर सकते। सबसे पहले आप यहाँ पे जनरलाइज सिंबल लगाओगे ही, सिक्स टू Six divided by two into three divided by two, और आप डिवीजन को पहले करोगे यानी सिक्स डिवाइडेड बाई टू करोगे, सिक्स डिवाइडेड बाई टू यानी six by two into three divided by two यानी three by two, six two three ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा nine, nine by two, nine by two हो जाता है आंसर 4.5। ठीक है, तो कोई भी तरीके से आप पॉइंट फाइव, ज़ीरो पॉइंट फाइव तक नहीं पहुंचोगे। लेटेस्ट ज़माने में हम वो एंसाइंट मेथड नहीं यूज़ करते कि ट्वाइस टाइम ऑफ थ्री तो उसको बना दो छः, ठीक है, वो छः वाली पद्धति गई। अब हम मॉडर्न में हैं, हमारा आंसर सही क्या होगा 4.5। मुझे उम्मीद है कि मैं आपको justification दिला पाऊँगा, दिला पाया होऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझे वहाँ पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको ट्राई करूँगा कन्विंस करने की मैक्स टू मैक्स। और अगर आप मुझे डायरेक्ट डीएम करना चाहते हो तो मेरा Instagram Page है I B P S underscore Guruji, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो और डीएम भी कर सकते हो। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, आंसर मिल गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक तो बनता है, साथ में शेयर भी बनता है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सीधा मिल जाए। अंत में इतना ही कहना चाहूँगा, वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे, मिलते हैं अगले वीडियो में।